Welcome to the online class students. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट का chapter Bipin Chaudhary's lapse of memory by Satyajit Ray. Bipin Chaudhary की याददाश्त का खो जाना किसने लिखा है? सत्यजीत राय में। इससे पहले हमने पार्ट वन, टू और थ्री किए हैं, फोर भी किया है। इसमें हमने क्या देखा था, जो बिपिन चौधरी है वो किसी से मिलता है, ठीक है, एक छोटा सा इनकाउंटर होता है जिसपे वो इंसान बोलता है परिमल घोष कि मैं तुम्हें जानता हूँ, मैं तुमसे मिला हुआ हूँ रांची में। अब ये बोलते ही उन्हें याद नहीं आता कि क्या वो कभी रांची गए हैं, तो वो काफी ये जो थॉट है, ये जो बात है, उनके सर पे हावी होने लगती है। वो फिर दिनेश मुखर्जी से पूछते हैं तो वो भी बोलता है कि हाँ 1958 में आप रांची गए हैं। फिर वो चुन्नीलाल से पूछता है तो चुन्नीलाल भी उसे यही बोलता है। अब उसे लगता है कि उसे एक विशेषज्ञ से मिलना चाहिए, तो वो एक विशेषज्ञ से, डॉक्टर से जाके मिलते हैं, डॉक्टर नंदा, ठीक है। अब यहाँ पे वो डॉक्टर नंदा को अपनी जो है सिचुएशन समझाते हैं, पूरी बात समझाते हैं, वाक्य समझाते हैं। इस पर डॉक्टर नंदा बोलते हैं कि ये केस तो मेरे अनुभव क्षेत्र से बाहर है, ऐसा मैंने पहला व्यक्ति देखा है जिसकी सिर्फ एक जो वाक्य है, एक दौरा वो जो भूल गया हो और बाकी सारी उसकी याददाश्त सही हो। वो छुट्टी लेके रांची जाने का फैसला करते हैं। रांची का जो है राय उनको वही डॉक्टर ही देते हैं कि तुम एक बार वापस रांची जाओ और देखो कि वो जो जगह है तुम्हारे, तुम्हें पहचान में आ रही है क्या, और उसे एक दिमागी टॉनिक और नींद की दवाई दे देते हैं। अब हम यहाँ नेक्स्ट देखते थे कि वो रांची पहुंचे, उन्हें कुछ याद नहीं आ रहा। अब वो हुडरू जाने की सोचते हैं ताकि उन्हें कुछ याद आए या वो प्रयास करे कुछ याद करने का। फिर हमने यहाँ देखा था कि उन्होंने वहां जाके क्या किया था, प्रयास किया था जानने का। हुडरू पहुंचते हैं वो, कुछ देर बाद वो बेहोश हो जाते हैं और जब वो उठते हैं तो वो अपने दो सैलानियों के सामने बोलता है मैं समाप्त हो गया, अब मेरे पास किसी चीज की उम्मीद नहीं बची है। यहाँ तक हमने टेन पैराग्राफ्स किए थे। अब हम आज इलेवेंथ पैराग्राफ यहाँ शुरू करने वाले हैं। Next morning Bipin Babu was back in Calcutta. अगली सुबह बिपिन बाबू वापस आ गए, कलकत्ता आ गए। He realised that there was truly no hope for him. उनको ये चीज का आभास हुआ कि उनके लिए अब कोई भी उम्मीद नहीं है, truly no hope for him. Soon he would lose everything. जल्दी ही वो सब कुछ खो देंगे। His will to work, क्या क्या चीजें खो देंगे वो बता रहे हैं। His will to work, his confidence, his ability, his balance of mind. उनके काम करने का जो मन है वो खो देंगे, उनका जो आत्मविश्वास है, उनकी जो क्षमता है, उनका जो दिमागी संतुलन है वो जल्दी खो देंगे। ये वो खुद से बोल रहे हैं, सोच रहे हैं। Was he going to end up in asylum at, अब ये बोल रहे हैं कि क्या मैं एक पागल खाने में ही मरने वाला हूँ। Bipin Babu couldn't think any more. Bipin Babu इससे ज्यादा कुछ नहीं सोच सकते थे।
बैक होम घर आके उन्होंने क्या किया? He rang up Doctor Chanda and ask him to come over. उन्होंने डॉक्टर चंदा को कॉल किया, फोन किया और उन्हें आने के लिए बोला। देन आफ्टर अ शावर, फिर उन्होंने नहा नहा लिया। उसके बाद क्या किया? He got into an into bed with an ice bag. उन्होंने क्या किया? वो बिस्तर में घुस गए। क्या लेकर के? एक आइस बैग लेकर के बिस्तर में घुस गए। बर्फ का जो बैग है उसे लेकर बिस्तर में घुस गए। क्लैम्ड ऑन his head, उन्होंने अपने सर पे उस आइस बैग को लगाया। Just then the servant brought him a letter which someone had left in the letter box. उसी समय क्या हुआ, जो सर्वेंट था वो क्या लाके दिया उनको, उसने एक पत्र ला करके दिया जो कि पत्र जो बॉक्स था उसमें पड़ा था। क्या किया, पत्र बॉक्स में जो लेटर पड़ा था वो लाके दिया। A greenish envelope with his name in red ink on it. एक हरा एनवलप था, ठीक है, जिसपे उसका नाम जो है लाल स्याही से लिखा था। Above the name it said urgent and confidential. नाम लिखने से ऊपर लिखा हुआ था कि अति आवश्यक है ये, कॉन्फिडेंशियल मतलब बहुत ही ज्यादा ऐसी बात है इसमें जो कि जिसके लिए लिखा है उसे ही पढ़नी चाहिए। In spite of his condition, Bipin Babu had the feeling that he ought to go through the letter. उनकी ऐसी होने के बावजूद, हालत ऐसी होने के बावजूद भी उनने सोचा कि मुझे तो ये खोल के पढ़ना ही पड़ेगा, ये जो लेटर है पढ़ना ही पड़ेगा। He tore open the envelope and took out the letter. उन्होंने एनवलप फाड़ा और लेटर बाहर निकाला। This is what he read. आगे बताते हैं उन्होंने क्या पढ़ा, एक बार वापस देख लेते हैं। अगली सुबह बिपिन बाबू वापस कलकत्ता आ गए। उन्हें महसूस हुआ कि अब उनके लिए कोई भी उम्मीद नहीं बची है, शीघ्र ही वह सब खो देंगे। अपनी काम करने की इच्छा, अपना विश्वास, अपनी योग्यता, अपनी मानसिक संतुलन, सब कुछ वो खो देंगे। क्या उनका अंत एक पागल खाने में होने वाला है, यहाँ उन पूछा जा रहा है। बिपिन बाबू इससे अधिक नहीं सोच पाए। घर वापस आकर उन्होंने डॉक्टर चंदा को फोन किया और उनसे आने के लिए आग्रह किया। तत्पश्चात स्नान करने के बाद वो अपने बिस्तर पर लेट गए और बर्फ की थैली अपने सर पर लगाई रख ली। और तभी नौकर एक पत्र लेकर के आया जो कि पत्र पेटी में छोड़ गया था कोई। एक हरा लिफाफा था जिस पर लाल स्याही से उनका जो है नाम लिखा गया था। नाम के ऊपर लिखा था जरूरी और गोपनीय। अपनी हालत होने के बावजूद बिपिन बाबू को एहसास हुआ कि उनको ये पत्र पढ़ना चाहिए। उन्होंने लिफाफे को फाड़ कर खोला और पत्र बाहर निकाला। अब स्टूडेंट्स इसके आगे पत्र में क्या लिखा है ये हम पढ़ लेंगे, उससे पहले हम शब्दार्थ पे ध्यान देते हैं। कॉन्फिडेंस का मतलब होता है विश्वास, बैलेंस ऑफ माइंड का मतलब होता है मानसिक संतुलन, असाइलम का मतलब होता है पागल खाना, शावर का मतलब होता है फुहार, ग्रीनिश का मतलब होता है हरे रंग का, अर्जेंट का मतलब होता है जरूरी और कॉन्फिडेंशियल का मतलब होता है गोपनीय, गो थ्रू का मतलब होता है पढ़ना।
What did he rang up? Who did he rang up? Doctor Chanda को उसने फोन करके जो है बुलाया था। किसको बुलाया था? फोन किसको किया था? आते ही doctor Chanda. Who brought him a letter? His servant. उसका सेवक जो है उसको लेटर ला करके उसने थमा दिया। What did Mister Chaudhary realise in Calcutta? उन्होंने चौधरी ने आकर के क्या क्या रियलाइज किया कि अब वो पागल होने वाले हैं। He is going to lose his balance of mind, confidence and will to work. Where did he think he would die? उन्होंने क्या सोचा वो क्या कहाँ मरेंगे? इन असाइलम, असाइलम में वो मरेंगे, उन्होंने ये सोचा। What did he do after shower? After shower क्या किया? He put an ice bag, एक बर्फ की थैली, an ice bag on his, on his head. उन्होंने अपने सर पे एक बर्फ की जो थैली है वो लगा दी थी स्टूडेंट। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं हमारे ट्वेल्थ पैराग्राफ की तरफ। Dear Bipin, I had no idea that affluence would bring about the kind of change in you that it has done. अब यहाँ वो लेटर पढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स, हम ये पूरा लेटर यहाँ देख रहे हैं। उधर क्या लिखा हुआ है? प्रिय बिपिन, मैं नहीं जानता था कि संपन्नता तुम्हें इस प्रकार परिवर्तन ले आएगी। Was it so difficult for you to help out an old friend down on his luck? जैसे इसने कहा, क्या तुम्हारे लिए अपना एक पुराना मित्र है उसकी सहायता करना इतना मुश्किल था? I have no money so my resources are limited. मेरे पास पैसे नहीं है इसलिए मैं बहुत बुरे दौर से गुजर रहा हूँ। What I have is imagination. मेरे पास क्या है? बस सोचने की शक्ति। A part of which I used in retribution of your unfeeling behavior. तो मैंने क्या किया, एक भाग मैंने अपने सोचने की संसाधन समिति है, मेरे पास कल्पना है, उसका एक भाग मैंने तुम्हारे असंवेदनशील व्यवहार के लिए सजा के तौर पर प्रयोग किया। अब यहाँ क्या बोल रहा है? Well you will be all right again now. ठीक है, अब तुम वापस ठीक हो जाओगे। A novel I have written is being considered by a publisher. एक नॉवल जो मैंने लिखी है वो क्या है, एक प्रकाशक द्वारा विचार करने के लिए ले ली गई है। If he likes it, it will see me through the next few months. अगर उसे वह सम-, अच्छी लगी तो क्या होगा, कुछ महीनों में मेरी वह सहायता करेगा। When Doctor Chanda came, Bipin Babu said, I am fine. It came back all as soon as I got off the train at Ranchi. अब ये लेटर के बारे में बात करते हैं, उससे पहले देख लेते हैं क्या हुआ। जैसे ही डॉक्टर चंदा घर आए थे उससे मिलने के लिए, क्या हुआ, बिपिन बाबू ने बोला मैं एकदम ठीक हूँ, मैं तभी ठीक हो गया था जब मैं रांची के लिए ट्रेन में से उतरा था। A unique case है डॉक्टर चंदा। डॉक्टर चंदा क्या बोल रहे हैं, एक विलक्षण मामला है ये।
I shall certainly write about in a medical journal. मैं इसके बारे में अवश्य एक मेडिकल पत्रिका में लिखूंगा। The reason why I sent you sent for you, said Bipin Babu, is that I have pain in the hip from a fall I had in Ranchi. If you could prescribe a painkiller. खैर मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि मैं जब गिर गया था तो उसके कारण मेरे कूल्हों में दर्द है, क्या आप मेरी एक द, जो है दर्द निवारक दवा लिखते हैं। तो अब हम क्या देख रहे हैं स्टूडेंट्स, पूरे चैप्टर में हमने चुन्नी लाल के बारे में सुना था। चुन्नी लाल कौन था? उसका दोस्त था। तो चुन्नी लाल यहाँ क्या बोलता है, मैं नहीं आ, मैं जानता था कि संपन्नता तुम्हारे तुम में इस प्रकार का, मैं नहीं जानता था संपन्नता तुम्हारे में इस प्रकार का परिवर्तन ले आएगी जैसा इसने किया। क्या तुम्हारे लिए अपने लिए एक पुराने मित्र की सहायता करना मुश्किल था जो बुरे दौर से गुजर रहा था? मेरे पास पैसे नहीं थे इसलिए मेरे संसाधन सीमित हैं। मेरे पास जो कुछ है वो एक कल्पना है जिसका एक भाग मैंने तुम्हारे असंवेदनशील व्यवहार के लिए सजा के तौर पे प्रयोग किया। हमने देखा था चुन्नीलाल उसके पास बार बार मदद के लिए आ रहा है, लेकिन जो है वो मदद नहीं कर रहा बिपिन। तो अब उसने क्या एक प्लान किया, एक आइडिया किया कि क्यों ना मैं बाकी लोगों को भी अपने साथ इसमें मिला लूं। तो उसने दिनेश और उस प्रमोद, आ, हमने देखा था दिनेश और परिमल घोष को भी इसमें मिला दिया था, एक मजाक किया था इसके ऊपर कि वो कभी गया नहीं था पर उसे याद दिला रहे थे। तो इस पे बोल रहा है मैंने तो सिर्फ एक मजाक किया था, मुझे नहीं पता था तुम्हें सच्चाई जानने के लिए इतना जो है कष्ट उठाना पड़ेगा, पर चलो ये तुम्हारी सजा थी कि तुमने अपने दोस्त की सहायता नहीं की। मैंने अब खैर अब तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे। मेरे द्वारा लिखा गया एक उपन्यास एक प्रकाशक द्वारा विचार करने के लिए ले लिया गया है। यदि ये उसे पसंद आ जाता है तो अगले कुछ महीनों में यह मुश्किल समय में मेरी सहायता करेगा। अब वो बता रहा है अब मैं ठीक हूँ, मेरी स्थिति भी ठीक है, तुम्हारा चुन्नीलाल। स्टूडेंट्स हम इसके वो देख लेते हैं वर्ड मीनिंग, शब्दार्थ। कंसिडर्ड का मतलब होता है विचार करना। पब्लिशर का मीनिंग होता है प्रकाशक। यूनिक का मतलब होता है विलक्षण। एफ्लुएंस का मतलब होता है संपन्नता। रिसोर्सेज का मतलब होता है संसाधन। इमेजिनेशन का मतलब होता है कल्पना। इन रेट्रीब्यूशन ऑफ का मतलब होता है सजा के तौर पर। Had Bipin Babu really lost his money and forgotten about his trip? No. क्या बिपिन बाबू सच में अपनी याददाश्त खो चुके थे और रांची के बारे में सब कुछ भूल चुके थे? नहीं। Why do you think Chunnilal did what he did? Chunnilal ने जो किया वो उसने क्यों किया? To teach Bipin a lesson. Bipin को एक सीख सिखाने के लिए उसने ये सारा जो हरकत है की थी।
अब यहाँ पूछा जा रहा है Chunnilal has no money, what is it that he has. Chunnilal के पास पैसा नहीं है, पर उसके पास क्या है? इमेजिनेशन, यानी कि कल्प-, कल्पना जो है उसके पास है, इमेजिनेशन उसके पास है। तो क्या चुन्नीलाल ने जो किया था, क्यों किया था? वो बिपिन को एक जो है पाठ सिखाने के लिए, उसको सीख सिखाने के लिए ये उसने किया था। अब स्टूडेंट्स हम अबाउट the author देख लेते हैं, सत्यजीत राय के बारे में जान लेते हैं। सत्यजीत राय का जन्म 2 मई को हुआ था 1921 में। कहाँ पे? कलकत्ता में हुआ था। वो एक बंगाली मोशन पिक्चर के डायरेक्टर थे। क्या थे? डायरेक्टर थे, राइटर थे, ले-, लेखक थे और इलस्ट्रेटर थे। Who brought the Indian cinema to world recognition with Pather Panchali. उन्होंने मूवी बनाई थी पाथर पंचाली 1955 में, और उनके दो भाग भी बनाए थे, दो सीक्वल बनाए थे, जिनका नाम था Apu, Apu trilogy. As a director Ray was notice for humanism. वो इंसानियत के लिए जाने जाते थे। वो काम करने की क्षमता, his versatility and his detail control of his film and their music. He was one of the greatest film makers of the twentieth century. वो 20वीं सदी के बहुत ही बढ़िया जो है निर्माता थे फिल्मों के। अब यहाँ हम क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं student. Bipin Babu lost consciousness at Hundru fall, what do you think was the reason for it? ऐसा क्या, अ, बिपिन बाबू हुंड्रू प्रपात पर बेहोश हो गए थे, अपने विचार का कारण लिखिए। क्यों हुए थे? पहले तो उनको दवाइयां दी थी डॉक्टर ने, दूसरा इसलिए भी हो सकता है, क्यों? क्योंकि वो सोच सोच के पागल हो गए थे, पर उन्हें कुछ भी याद नहीं आ रहा था। How do you think Bipin Babu reacted when he found out that Chunni Lal had tricked him? Bipin Babu ने क्या सा जो है रिएक्ट किया होगा, क्या प्रतिक्रिया हो-, दी होगी जब उन्हें पता चला होगा चुन्नी लाल ने उन्हें, उन्हें मूर्ख बनाया? पहले तो उन्हें बहुत ही ज्यादा गुस्सा आया, उसके बाद उन्होंने अपनी सीख भी ली। Why did Bipin Babu change his mind after meeting about meeting Chunni Lal? क्यों चेंज किया था? क्योंकि उन्हें जानना था कि क्या वो सच में गए थे। What was the result of this meeting? इस मीटिंग के बाद, इस, इसके बाद उनको ये चीज हुई कि वो उन्हें सच में वो गए हैं और उन्हें जाकर के देखना चाहिए। The author describes Bipin Babu as a serious and hard working man. लेखक ने बिपिन बाबू को एक गंभीर और मेहनती आदमी के रूप में बताया है। What evidence in the story can you find to support this? ऐसा जो है हमें बताइए स्टोरी में से क्या ऐसी चीज इस चीज का समर्थन करता है कि वो बहुत ही ज्यादा मेहनती है और क्या है, गंभीर है। गंभीर हमें कैसे पता चलता है? जब वो ये जानने के लिए कि वो 1958 में रांची गए हैं कि नहीं, ये जानने के लिए भी वो उधर जाके देखते हैं। फिर गंभीर इसलिए भी क्योंकि हमने देखा था शुरुआत में जो परिमल घोष है उस पर उसने ज्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि वो ज्यादा फालतू का वार्तालाप नहीं करते थे। इसके बाद हम ये देख रहे हैं हार्ड वर्किंग कैसे कि वो अपना जो हमने देखा था वो 25 वर्षों से क्या है एक बड़ी संस्था के साथ काम कर रहे थे। तो स्टूडेंट्स ये सारे जो हैं आप इसके लिए एग्जाम्पल दे सकते हैं। ये जो चार क्वेश्चन है ये क्या हो जाएंगे, ये आपके होमवर्क में आ जाएंगे। राइट स्टूडेंट्स, ये क्या करना है आपको होमवर्क में करना है।
स्टूडेंट्स, इस स्टोरी में हमने देखा था कि कैसे चुन्नीलाल जो है अपने बचपन के दोस्त से उसकी सहायता न करने की वजह से उसका बदला लेता है। और हमने देखा था कि जो बिपिन है वो यहाँ तक कि रांची तक जाकर के भी ढूंढ करके आता है कि क्या ऐसे कोई सबूत है, और बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाता है। राइट स्टूडेंट्स, तो ये थी बिपिन की चुन्नीलाल की स्टोरी जो कि सत्यजीत राय ने लिखी है। तो स्टूडेंट्स जो क्वेश्चन आंसर है उनको हम क्या करेंगे, नोटबुक में लिखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो that's all for today. Thank you and have a nice day.